जय हिंद, welcome to Sarkari job Khabar. आज हम चर्चा करेंगे बालिका जो जिसको हम कन्या कहते हैं, कन्या उत्थान योजना के लिए जो बिहार सरकार द्वारा जारी किया गया है उसके बारे में। जो बालिका को जन्म से लेकर स्नातक तक कब कितना पैसा मिलता है, सारे इस वीडियो में चर्चा करेंगे। तो वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक जरूर देखिएगा तथा अगर इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर दबा दीजिएगा, जिससे कि हमारी कोई भी वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले पहुंचे। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले यहाँ देखते हैं कि जब कन्या का जन्म होता है, बालिका का जब लड़की का जब जन्म होता है, उस समय जो है जन्म पर दो हज़ार रुपया दिया जाता है। उसके बाद कन्या के एक वर्ष पूरे होने पर एवं आधार पंजीकरण कराने पर एक हज़ार रुपया दिया जाता है तथा कन्या के दो वर्ष से पूर्ण होने पर टीकाकरण के उपरांत टीकाकरण जब हो जाएगा तो दो हज़ार रुपया दिया जाता है। उसके बाद जो है वर्ग एक से वर्ग एक से वर्ग दो तक कक्षा में पढ़ाई शुरू करती हैं तब छः सौ रुपये प्रतिवर्ष दिया जाता है तथा जब कक्षा तीन से पाँच तक, कक्षा तीन से लेकर कक्षा पाँच तक पढ़ाई करती हैं तब सात सौ प्रतिवर्ष पोशाक राशि के रूप में दिया जाता है। और जब कक्षा छः से कक्षा आठ तक पढ़ाई करता है तो पोशाक राशि के रूप में एक हज़ार रुपये प्रतिवर्ष दिया जाता है तथा जब कक्षा नौ से बारहवीं तक पढ़ते हैं तो पंद्रह सौ रुपये प्रतिवर्ष पोशाक राशि के रूप में दिया जाता है तथा उसके उपरांत भी और है जो तीन सौ रुपये प्रतिवर्ष सातवीं क्लास से बारहवीं क्लास के दिया जाता है, जो किशोरी स्वास्थ्य योजना अंतर्गत सैनिटरी नैपकिन हेतु है। उसके बाद जो है जब बालिका इंटरमीडिएट पास करती हैं, चाहे कोई भी डिवीज़न हो, फर्स्ट हो, सेकेंड हो या थर्ड हो, कोई भी डिवीज़न के साथ हो, अविवाहित हो तो उसे उत्तीर्ण करने पर दस हज़ार रुपया दी जाती है तथा जब कोई जब बालिका स्नातक पास करती है तो उसके उत्तीर्ण होने पर चाहे डिवीज़न कोई भी हो तो उसमें अविवाहित शब्द नहीं है, क्योंकि स्नातक होने तक बालिका इक्कीस वर्ष की हो जाती है, उसमें समय तक जो है और पास करती है तो उसको पच्चीस हज़ार रुपया दिया जाता है। और जीरो से एक वर्ष के लिए दो हज़ार रुपया एवं जीरो से दो वर्ष के लिए एक हज़ार रुपया दिया जाता है। ये सारी योजनाएँ जो हैं बिहार में कन्या उत्थान योजना के लिए दिया गया है। तो ये सब योजना।